नमस्कार दोस्तों, Examophobia यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बिहार पुलिस दरोगा के प्रैक्टिस सेट नंबर तीन पे चर्चा करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट नंबर तीन हम लोगों ने Eduteria प्रकाशन द्वारा अभी हाल ही में प्रकाशित BiharDaroga के लिए पंद्रह मॉडल टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है, वॉल्यूम टू उससे लिया है। ये BiharDaroga के लिए जो 2020 में वैकेंसी निकली थी उसके लिए बहुत ही कारगर बुक है, तो आप लोग भी इसको खरीद के इसके प्रैक्टिस सेट लगाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट नंबर तीन। इसके साथ ही एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि हम लोगों का टेलीग्राम चैनल भी आ गया है Examophobia लाइव, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। इसमें आप सभी लोगों को पीडीएफ साथ ही वीडियो का लिंक, इसके अलावा एग्जाम से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर पहला है, अपने विरोधियों के प्रति किसने कठोर लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया था? तो यहाँ पर पहले का सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, बलबन ने इस नीति का पालन किया था। सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। बलबन ने अपने विरोधियों के प्रति लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया था। बलबन का वास्तविक नाम वजाहुद्दीन था तथा यह इल्तुतमिश का गुलाम था। इसने ही सिजदा एवं पैबोस प्रथा की शुरुआत की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, फिरोज तुगलक के द्वारा लगाया गया सिंचाई कर उपज का कुल कितना भाग था? तो दूसरे का यहाँ पे सही जवाब है एक बटा दस भाग था। डी ऑप्शन सही जवाब है। फिरोज तुगलक के द्वारा लगाया गया सिंचाई कर कुल उपज का एक बटे दस भाग था। फिरोज तुगलक ने पांच बड़ी नहरों का निर्माण करवाया था। वहीं ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला पहला मुसलमान शासक यही था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, अकबर द्वारा इलाही संवत की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो अकबर द्वारा इलाही संवत की शुरुआत सन पंद्रह सौ तिरासी में की गई थी। बी ऑप्शन सही जवाब है। जबकि बात करें दास प्रथा की तो दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौथा, निम्नलिखित में से किसे मराठों का मैकियावेली कहा जाता है? तो चौथे का यहाँ पे सही जवाब है ए ऑप्शन, नाना फडणवीस को कहा जाता है। ए ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पांचवा, पाहुल प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? तो पाहुल प्रणाली की शुरुआत जो है गुरु गोविंद सिंह द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही जवाब होगा। सिख धर्म के दसवें एवं अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह ने पाहुल पद्धति की शुरुआत की थी। बात करें गुरु गोविंद सिंह के जन्म की तो इनका जन्म सोलह सौ छाछठ ईस्वी में पटना में हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छठवां, मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा की स्थापना कब की गई थी? तो प्रथम मदरसा की स्थापना सन 1781 में की गई थी। बी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब है। वर्ष 1781 में कलकत्ता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा का निर्माण किया गया था। इस समय भारत के गवर्नर जनरल वारन हेस्टिंग थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सातवां, दास प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान किया गया था? तो दास प्रथा का अंत लॉर्ड एलनबरो के शासनकाल में किया गया था। सी ऑप्शन सही जवाब है। इनके शासनकाल की बात की जाए तो इनका शासनकाल 1842 से 1842 से 1844 तक था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठवां, प्रसिद्ध रंपाऊ विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? प्रसिद्ध रंपाऊ विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध आंध्र प्रदेश से है। ए ऑप्शन सही जवाब है। रंपाऊ विद्रोह अठारह से 1922 तक आंध्र प्रदेश में हुआ था, जिसके प्रमुख नेता सीताराम राजू थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौवां, भारतीय सुधार समिति की स्थापना किसने की थी? तो नौवें का सही जवाब है ए ऑप्शन, दादा भाई नौरोजी ने की थी। ए ऑप्शन सही जवाब है। अठारह सौ सतासी ईस्वी में दादा भाई नौरोजी ने इंग्लैंड में भारतीय सुधार समिति की स्थापना की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान फैजाबाद में हो रहे विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो दसवें का सही जवाब है सी ऑप्शन, मौलवी अहमदुल्लाह ने किया था। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, कैबिनेट मिशन 1946 को मुस्लिम लीग ने कब स्वीकार किया था? तो कैबिनेट मिशन 1946 को मुस्लिम लीग ने 6 जून 1946 को स्वीकार किया था। बी ऑप्शन सही जवाब है। कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को भारत पहुंचा था। मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन योजना को 6 जून 1946 को तथा कांग्रेस ने 25 जून 1946 को इसे स्वीकार किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारहवां, भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश निम्न में से कौन था? तो बारहवें का सही जवाब है जीसी हिल्टन था। सी ऑप्शन सही जवाब है। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश जीसी हिल्टन था। 23 मार्च 1931 को लाहौर के जेल में भगत सिंह को फांसी की सजा दी गई थी। और बात करें भगत सिंह को शहीद आजम के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, आग का आविष्कार किस काल के दौरान हुआ था? तो आग का आविष्कार पुरापाषाण काल में हुआ था। यहाँ पर सही जवाब होगा बी ऑप्शन। और जबकि पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ था।
बी ऑप्शन सही जवाब होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से किस स्थान से नर्तकी की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो चौदह का सही जवाब है सी ऑप्शन, सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान मोहनजोदड़ो से प्रसिद्ध नर्तकी की कांस्य की मूर्ति प्राप्त हुई है, जबकि जबकि जुते हुए खेत का प्रमाण कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, प्रसिद्ध राजवैद्य जीवक किसके दरबार में रहते थे? तो यहाँ पर सही जवाब होगा पंद्रह का बिंबिसार के दरबार में रहते थे। ए ऑप्शन सही जवाब है। प्रसिद्ध राजवैद्य जीवक बिंबिसार के दरबार में रहते थे। इन्होंने महात्मा बुद्ध की सेवा में राजवैद्य जीवक को भेजा था। बिंबिसार ने करीब बावन वर्षों तक मगध पर शासन किया था तथा इसने राजगृह को अपनी राजधानी बनाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह है, किस वर्ष राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था? तो किस वर्ष राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था? तो इसका गठन सन उन्नीस सौ अड़तीस में किया गया था। ए ऑप्शन सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह है, दुर्गापुर इस्पात कारखाना की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो इसकी स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ उनसठ में। इस योजना का कार्यकाल की बात करें तो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक था इसका कार्यकाल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, भारतीय बीमा विनियामक भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय जो है हैदराबाद में स्थित है। सी ऑप्शन सही जवाब है। तो बात करें इसकी स्थापना की, तो इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ निन्यानवे में की गई थी। अगला है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्नलिखित में से कौन अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? तो इसमें सी ऑप्शन सही जवाब होगा कि सीमा शुल्क जो है अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। सीमा शुल्क, उत्पाद कर, बिक्री कर तथा सेवा कर आदि अप्रत्यक्ष कर के उदाहरण हैं, जबकि आयकर, निगम कर, उपहार कर आदि प्रत्यक्ष कर के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस, प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक मार्शल है। बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, भोरघाट दर्रा किन दो स्थानों के बीच का संपर्क मार्ग है? तो इसका सही जवाब है मुंबई और पुणे। सी ऑप्शन सही जवाब है। भोरघाट दर्रा पश्चिम घाट के दर्रे हैं, जिसकी ऊंचाई लगभग 630 मीटर है। यह मुंबई तथा पुणे के बीच का संपर्क मार्ग है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बाईस, धारला निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो धारला जो है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। बी ऑप्शन सही जवाब है। धारला, कुलसी, मानस, तीस्ता, धनसिरी आदि ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम मानसरोवर झील के पास स्थित हिमानी से होता है। इसे तिब्बत में सांगपो तथा असम में दिहांग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेईस, पंचेश्वर परियोजना किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? तेईस का सही जवाब है बी ऑप्शन, भारत और नेपाल के मध्य की संयुक्त परियोजना है और यह महाकाली नदी पर स्थित है। बात करें भारत नेपाल की कुछ अन्य संयुक्त परियोजनाओं के बारे में तो शारदा परियोजना, कोसी परियोजना और टनकपुर परियोजना भी भारत और नेपाल के मध्य संयुक्त परियोजनाएं हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, भारत में कोयला भंडारण के मामले में कौन सा राज्य अग्रणी है? भारत कोयला उत्पादन के मामले में विश्व में तीसरा स्थान रखता है। वहीं कोयला भंडारण के मामले में झारखंड अग्रणी राज्य है, जबकि उत्पादन में उड़ीसा अग्रणी राज्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत सरकार ने राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा किस वर्ष की थी? तो इसका सही जवाब है पच्चीस का सही जवाब है बी ऑप्शन दो हज़ार में की थी, अट्ठाईस जुलाई सन दो हज़ार को। इसमें अगले दो दशकों के लिए कृषि क्षेत्र में चार प्रतिशत की वृद्धि का लक्ष्य रखा गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, दक्षिणी सह्याद्री का निम्नलिखित में से सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन कुद्रेमुख है। ए ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो सत्ताईस का सही जवाब है डी ऑप्शन मणिपुर से नहीं गुजरती है। डी ऑप्शन सही जवाब है। बाकी कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम सम्मिलित हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, जावा सागर तथा हिंद महासागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो अट्ठाईस का सही जवाब है बी ऑप्शन सुंडा जल संधि जोड़ती है। बी ऑप्शन सही जवाब है। जबकि पाक जल संधि मन्नार की खाड़ी एवं बंगाल की खाड़ी को जोड़ती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस, किस महाद्वीप को मानव उत्पत्ति का केंद्र माना जाता है? तो उनतीस का सही जवाब है बी ऑप्शन अफ्रीका को, अफ्रीका महाद्वीप को मानव उत्पत्ति का केंद्र माना जाता है। इस महाद्वीप को पहाड़ों का भी महाद्वीप कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा अफ्रीका महाद्वीप में ही स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीस, निम्नलिखित में से किस मृदा का क्षेत्रीय विस्तार भारत में सर्वाधिक है? तो तीस का सही जवाब है सी ऑप्शन जलोढ़ मृदा का।
इसका विस्तार लगभग 45% भूभाग पर है। जलोढ़ मिट्टी में पोटास तथा कैल्शियम की प्रचुरता पाई जाती है। ये मिट्टी धान, गेहूं, गन्ना, दलहन आदि के लिए सर्वोत्तम है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये जो है मिजोरम में स्थित है। बी ऑप्शन राइट आंसर है। डम्फा मुरलेन तथा ब्लू माउंटेन राष्ट्रीय उद्यान मिजोरम में स्थित है। इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना जो है 1991 में की गई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 32, विश्व ओजोन दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये जो है 16 सितंबर को मनाया जाता है। डी ऑप्शन सही जवाब है। बात करें वर्ष 2020 में ओजोन दिवस की थीम की, तो इसका थीम था ozone for life 35 year of ozone layer protection. Next है क्वेश्चन नंबर 33, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, सन उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। इसी कार्यक्रम के तहत उन्नीस सौ उनहत्तर में विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति यानी इसरो का गठन किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 34, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। सी ऑप्शन सही जवाब है। इसकी स्थापना की बात करें तो 1919 में हुई थी। वर्तमान में इस संगठन के एक सौ सत्तासी सदस्य देश हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 35, उदय भूमि निम्न में से किस महापुरुष की समाधि स्थल है? तो 35 का सही जवाब है डी ऑप्शन, के आर नारायण की जो है समाधि स्थल है। के आर नारायण भारत के नौवें उपराष्ट्रपति तथा दसवें राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 36, देश का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यहाँ पर 36 का सही जवाब होगा परमवीर चक्र। सी ऑप्शन सही जवाब है। यह पुरस्कार अदम्य साहस, पराक्रम तथा वीरता का परिचय देने वाले सैनिकों को दिया जाता है। यह पुरस्कार उन्नीस सौ सैंतालीस से दिया जा रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 37, रेणुका झील जो भारत में रामसर आर्द्र भूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसका संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध जो है हिमाचल से है। बी ऑप्शन सही जवाब है। अब बात करें भारत में वर्तमान में अप्रैल 2021 तक 42 आर्द्र भूमि क्षेत्र स्थित हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित में से किस ट्रॉफी या कप का संबंध फुटबॉल से नहीं है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, मेयर्स कप का संबंध जो है फुटबॉल से नहीं है। बाकी डूरंड कप, रोवर्स कप का संबंध फुटबॉल से है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, ओलंपिक ध्वज को सर्वप्रथम किस वर्ष फहराया गया था? तो उनतालीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, सन 1920 में फहराया गया था। सर्वप्रथम बेल्जियम में फहराया गया था। बेल्जियम ओलंपिक में 1920 में फहराया गया था। इस ध्वज का निर्माण बैरोन पीरे डी कॉर्बेटिन ने किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चालीस, सूचना क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो चालीस का सही जवाब है A option, Arthur C Clarke को जाना जाता है। ए ऑप्शन सही जवाब है। यह एक ब्रिटिश विज्ञान कथा लेखक, आविष्कारक तथा टेलीविजन श्रृंखला के मेजबान थे आर्थर सी क्लार्क। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली तथा पुडुचेरी के निर्वाचित सदस्यों को भी शामिल किया गया है? तो इकतालीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, सत्रहवें संविधान संशोधन के तहत इनको सम्मिलित किया गया है। सी ऑप्शन सही जवाब है। बात करें ये संशोधन कब हुआ था, तो सन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और इसका उल्लेख अनुच्छेद यानी आर्टिकल चौवन में मिलता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस, लोकसभा के बैठक को गणपूर्ति के अभाव में स्थगित करने का अधिकार किसे है? तो बयालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, लोकसभा अध्यक्ष को है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, किस अनुच्छेद के तहत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाही की जांच पूर्णतः निषेध है? तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, अनुच्छेद 122 के तहत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चवालीस, भारतीय संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय का वर्णन किया गया है? तो चवालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, तीन प्रकार की, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के पहले सूचना एवं प्रसारण मंत्री थे? तो भारत के पहले सूचना एवं प्रसारण मंत्री सरदार पटेल थे। बी ऑप्शन सही जवाब है। तेईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को सरदार पटेल को भारत का प्रथम उप प्रधानमंत्री भी बनाया गया था। साथ ही उन्हें गृह मंत्री का पद भी दिया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है?
तो इसमें पहला और तीसरा सुमेलित नहीं है, क्योंकि भारतीय संविधान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान के संविधान से, जबकि द्विसदनवाद व्यवस्था ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा की कुल सीटें क्रमशः कितनी हैं? तो सैंतालीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, चालीस सीटें लोकसभा की है और सोलह सीटें राज्यसभा की है। और लोकसभा की कुल चालीस सीटों में छः सीटें आरक्षित हैं, जिसमें हाजीपुर, सासाराम, समस्तीपुर, गया, गोपालगंज और जमुई सम्मिलित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, केंद्र राज्य संबंधों पर गठित सरकारिया आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसका गठन उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था और इन्होंने अपनी रिपोर्ट सन उन्नीस सौ सत्तासी में सौंपी थी केंद्र सरकार को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, बानवेवां संविधान संशोधन के तहत किन भाषाओं को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था? तो उनचास का सही जवाब है बोडो, मैथिली और डोगरी को सम्मिलित किया गया था। इस प्रकार डी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा कि तीनों ही भाषाओं को सम्मिलित किया गया था और इसमें जो है संथाली भी सम्मिलित थी, लेकिन ऑप्शन में तीन दे रखा है तो उपयुक्त सभी सही जवाब हो जाएगा। बात करें इस संशोधन की तो यह संशोधन सन 2003 में किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास, भारतीय राजनीति के इतिहास में अभी तक कुल कितनी बार दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई गई है? तो पचास का सही जवाब है बी ऑप्शन, तीन बार बुलाई गई है। अभी तक कुल तीन बार संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जा चुकी है। पहली बार सन 1961 में, दूसरी बार 1978 में, तीसरी बार 2002 में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? तो इक्यावन का सही जवाब है बासठ वर्ष है, सी ऑप्शन सही जवाब है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ वर्ष तथा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु पैंसठ वर्ष निर्धारित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बावन, दल बदल निरोधक अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया था? तो बावन का यहाँ पे राइट आंसर है सन उन्नीस सौ पिचासी में पारित किया गया था। उस समय प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरपन, राष्ट्रीय हरित न्याय अधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है?
तो तिरपन का सही जवाब है ए ऑप्शन, नई दिल्ली में स्थित है। और इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 2010 में हुई थी और इसके चार अन्य मुख्यालय जो है भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में स्थित है। यह एक न्यायिक संस्था है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष आदर्श कुमार गोयल हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, विश्व का पहला परमाणु बिजली घर किस देश में स्थापित किया गया था? तो चौवन का सही जवाब है डी ऑप्शन, रूस में स्थापित किया गया था सन उन्नीस सौ चौवन में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन, बारबरी तथा जमुनापुरी किसकी प्रमुख नस्लें हैं? तो पचपन का सही जवाब है सी ऑप्शन, ये बकरी की नस्लें हैं, सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, किसी घर में लगे बिजली बल्ब पर 200 वोल्ट तथा 100 वाट लिखा हुआ है, उस बल्ब का कुल प्रतिरोध कितना होगा? P is equal to hundred watt, V is equal to two hundred volt. तो प्रतिरोध आर ज्ञात करना है, तो we square upon P, तो 200 गुणे दो सौ बटे सौ होगा 400 ओम। तो सही जवाब होगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, पेड़ पौधे की टहनियों को हिलाने से फूल पत्तियों का गिरना न्यूटन के किस नियम का उदाहरण है? तो यहाँ पर सही जवाब है ए ऑप्शन, पहले नियम का उदाहरण है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, प्रकाश का वेग कितना होता है? तो इसका सही जवाब है तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड। तो सही जवाब है बी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ, रॉकेट किसके संरक्षण नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो उनसठ का सही जवाब है बी ऑप्शन, रैखिक संवेग पर कार्य करता है, बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर साठ, सेविंग ब्रश के रेशों का आपस में चिपक जाना किसका उदाहरण है? तो साठ का सही जवाब है डी ऑप्शन, ये पृष्ठ तनाव का उदाहरण है, क्योंकि पानी के अणुओं के बीच ससंजक बल कार्य कर रहा होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकसठ, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो इकसठ का सही जवाब है ए ऑप्शन, प्रेरित धारक का पता लगाने के लिए फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बासठ, फोटोन की खोज किसने की थी? तो फोटोन की खोज अल्बर्ट आइंस्टीन ने की थी। कब की थी? 1905 में।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरसठ, किस तत्व का रासायनिक गुण निम्न में से कौन निर्धारित करता है? तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या ही रासायनिक गुण किसी तत्व का निर्धारित करती है। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंसठ, निम्न में से कौन लोहे का सबसे शुद्धतम रूप है? तो यहाँ पर सही जवाब होगा बी ऑप्शन, पिटवा लोहा जो है लोहे का शुद्धतम रूप है। पिटवा लोहे में कार्बन की मात्रा स्टील से भी कम होती है। इसमें कार्बन की मात्रा लगभग 0.4 से 0.8% के मध्य होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, पीतल निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? तो पीतल यहाँ पे सही जवाब है तांबे और जस्ते का मिश्रण है। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छाछठ, समुद्र में गोताखोरी करते समय गोताखोर ऑक्सीजन के साथ किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? तो छाछठ का सही जवाब होगा सी ऑप्शन, हीलियम का प्रयोग करते हैं। समुद्र में गोताखोरी करते समय गोताखोर ऑक्सीजन तथा हीलियम गैस का मिश्रण प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सड़सठ, सुक्रोज के जल अपघटन से किसका निर्माण किया जाता है? तो सुक्रोज के जल अपघटन से ग्लूकोज और फ्रुक्टोज का निर्माण किया जाता है। डी ऑप्शन सही जवाब होगा। सुक्रोज एंजाइम की उपस्थिति में जल अपघटन द्वारा ग्लूकोज तथा फ्रुक्टोज में बदल जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, निम्नलिखित में से किसका वैज्ञानिक नाम ओराइजा सतीवा है? तो यहाँ पर अड़सठ का सही जवाब है बी ऑप्शन, धान की ये एक प्रकार की किस्म है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन ग्रेमिनेसी कुल का पौधा नहीं है? तो सिक्सटी नाइन का सही जवाब है ए ऑप्शन, नारियल ग्रेमिनेसी कुल का पौधा नहीं है। बाकी जौ, मक्का, ज्वार, बांस, चावल आदि ग्रेमिनेसी कुल का पौधा है, जबकि नारियल पल्मी कुल का पौधा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर, एमाइलेज एंजाइम का स्राव किसके द्वारा होता है? तो इसका स्राव जो है अग्नाशय के द्वारा होता है। ए ऑप्शन सही जवाब है, जबकि पेप्सिन रेनिन का स्राव जठर रस द्वारा होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, वृक्क के बाहरी तथा भीतरी भाग को क्रमशः क्या कहा जाता है? तो इकहत्तर का सही जवाब है ए ऑप्शन, कॉर्टेक्स एवं मेडुला कहा जाता है। ए ऑप्शन सही जवाब है। बाकी नेफ्रॉन वृक्क की कार्यात्मक इकाई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, किस विटामिन का रासायनिक नाम टेकोफेरोल है?
तो इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, विटामिन ई का रासायनिक नाम टेकोफेरोल है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, मलेरिया परजीवी की निम्न में से कौन सी अवस्था संक्रामक है? तो यहाँ पर सही जवाब है ए ऑप्शन, स्पोरोजोइट। ए ऑप्शन सही जवाब है। मलेरिया सबसे प्रचलित संक्रामक रोगों में से एक है। यह रोग प्लाज्मोडियम के माध्यम से फैलता है। मलेरिया परजीवी की स्पोरोजोइट अवस्था सबसे संक्रामक होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, चर्चित पुस्तक platform scale for a post pandemic world के लेखक कौन है? तो इसके लेखक संगीत पॉल चौधरी हैं। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिछहत्तर, हाल ही में किस राज्य में जलाभिषेक अभियान की शुरुआत की गई है? तो पिछहत्तर का सही जवाब है ए ऑप्शन, इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश में की गई है। मध्य प्रदेश सरकार ने जलाभिषेकम अभियान की शुरुआत जल संरक्षण को बढ़ाने तथा भविष्य में जल की संकटों को दूर करने के उद्देश्य से किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, विजय हजारे ट्रॉफी 2021 के विजेता कौन है? तो विजय हजारे 2021 के विजेता मुंबई है। सी ऑप्शन सही जवाब है। मुंबई ने उत्तर प्रदेश को हराकर विजय हजारे ट्रॉफी 2021 का खिताब जीता है। सर्वाधिक बार विजय हजारे ट्रॉफी जीतने वाली टीम तमिलनाडु है, जिसने पांच बार यह ट्रॉफी जीती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत किस पायदान पर है? तो इसमें भारत एक सौ उनतालीसवें पायदान पर है। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, विश्व गौरैया दिवस 2021 का थीम क्या था? तो इसका थीम था I love sparrow. C option सही जवाब है। और ये जो है 20 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 79, हाल ही में तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति सामिया सुलुहू हसन बनी है। सी ऑप्शन सही जवाब है। हसन 2015 में तंजानिया की उपराष्ट्रपति भी थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80, दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? तो 80 का सही जवाब है डी ऑप्शन, कर्नाटका करेगा। पहला खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन भुवनेश्वर में किया गया था और दूसरे का और दूसरे का आयोजन कर्नाटका में होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यासी, इथेनॉल नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो इथेनॉल की नीति शुरू करने वाला पहला राज्य बिहार बना है। बी ऑप्शन सही जवाब है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयासी, हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को फिल्म आर्काइव पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो बयासी का सही जवाब है ए ऑप्शन अमिताभ बच्चन को सम्मानित किया गया है। ए ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरासी, किस देश ने ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल सहित रक्षा सामग्री की आपूर्ति के लिए भारत के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो 83 का सही जवाब है डी ऑप्शन फिलीपींस ने यह समझौता किया है भारत के साथ में। डी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौरासी, हाल ही में की गई घोषणा के अनुसार भारत का पहला भूतापीय विद्युत परियोजना किस केंद्रशासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? तो ये जो है केंद्रशासित प्रदेश लद्दाख में स्थापित किया जाएगा। बी ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचासी, भारत का पहला स्वदेशी नाइन एम एम मशीन पिस्तौल को किसने विकसित किया है? तो इसको विकसित किया है डीआरडीओ ने और भारतीय सेना ने। इस प्रकार से डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियासी, किस देश ने जनवरी 2021 में ओपन स्काई संधि से अपना संबंध तोड़ने की घोषणा की है? तो 86 का राइट आंसर है ए ऑप्शन अमेरिका ने ये घोषणा की है। संयुक्त राज्य अमेरिका रूस द्वारा संधि के लगातार उल्लंघन और सुरक्षा के माहौल में बदलाव के कारण ओपन स्काई संधि से बाहर निकलने की घोषणा की है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तासी, किस राज्य ने जनवरी 2021 में अपना पहला राजकीय पक्षी महोत्सव कलरव का आयोजन किया है? तो सत्तासी का सही जवाब है ए ऑप्शन बिहार ने किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अट्ठासी का सही जवाब है डी ऑप्शन सुबोध कुमार जायसवाल को नियुक्त किया गया है। डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 89, हाल ही में सत्यपाल मलिक हाल ही में सत्यपाल की मृत्यु हो गई, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो 89 का राइट आंसर है ए ऑप्शन एक फैशन डिजाइनर थे। ए ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नब्बे, one nation one ration card योजना लागू करने वाला भारत का पहला राज्य संयुक्त रूप से कौन है? तो नब्बे का सही जवाब है बी ऑप्शन राजस्थान और कर्नाटका है। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, WHO ने हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? WHO ने अल साल्वाडोर को मलेरिया मुक्त घोषित किया है। सी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बानवे, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 के तहत किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का खिताब दिया गया है? बानवे का राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, छिछोरे फिल्म को ये पुरस्कार मिला है। बी ऑप्शन सही जवाब है। जबकि सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मनोज बाजपेयी एवं धनुष को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरानवे, निम्नलिखित में से कौन सा देश जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी करेगा? तो इसकी मेजबानी भारत करेगा। बी ऑप्शन राइट आंसर है। जबकि 2022 में इसका आयोजन इंडोनेशिया में किया जाएगा और 2021 का आयोजन इटली में होगा। केंद्र सरकार केंद्र सरकार किस संस्थान के सहयोग से गेमिंग और अन्य संबंधित क्षेत्रों में उत्कृष्टता केंद्र बनाएगी? तो चौरानवे का सही जवाब है सी ऑप्शन, आईआईटी बॉम्बे के साथ मिलकर ये उत्कृष्टता केंद्र बनाएगी केंद्र सरकार। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पिचानवे, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एससी एसटी छात्रों के लिए 101 करोड़ रुपए की छात्रवृत्ति स्वीकृत की है? तो पिचानवे का राइट आंसर क्या है? बी, बी, तो पिचानवे का राइट आंसर क्या है? डी ऑप्शन, उड़ीसा सरकार ने यह घोषणा की है, जो है 101 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है एससी एसटी के छात्र एससी एसटी के छात्रों के लिए छात्रवृत्ति के लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियानवे, दस वर्ष पहले पिता की आयु पुत्र की आयु से तीन गुनी थी और दस वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु से दोगुनी होगी, तो वर्तमान में पुत्र की आयु ज्ञात कीजिए। दस वर्ष पहले पुत्र की आयु एक्स वर्ष और दस वर्ष पहले पिता की आयु थ्री एक्स, तो दस वर्ष बाद पुत्र की आयु एक्स प्लस बीस वर्ष, तो दस वर्ष बाद पिता की आयु थ्री एक्स प्लस बीस वर्ष। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, three x plus twenty equal to x plus twenty गुणे दो, तो सॉल्व करते हैं three x plus twenty equal to two x plus चालीस, तो एक्स इक्वल टू ट्वेंटी आया। तो वर्तमान आयु की बात करें तो x plus ten equal to बीस प्लस दस क्या हो गया, तीस साल। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तानवे, किसी वस्तु को ग्यारह सौ रुपये में बेचने से प्राप्त लाभ उस वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचने से प्राप्त हुई हानि से दुगना है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। माना वस्तु को पाँच सौ रुपये से माना वस्तु को पाँच सौ रुपये में बेचने से हानि हुई एक्स रुपये की, तो ग्यारह सौ रुपये में बेचने से लाभ हुआ टू एक्स का। तो आप बात करें सीपी की, तो सीपी हो गया पाँच सौ प्लस एक्स रुपये, और जो है सीपी मूल्य जो है ग्यारह सौ माइनस टू एक्स, तो five hundred plus x is equal to ग्यारह सौ माइनस टू एक्स, तो three x is equal to ग्यारह सौ माइनस पाँच सौ, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा टू हंड्रेड, और फाइव हंड्रेड तो पहले से है तो फाइव हंड्रेड को इसमें प्लस कर देंगे तो वस्तु का क्रय मूल्य आ जाएगा सात सौ रुपये। डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, छः आदमी किसी काम को सोलह दिनों में पूरा करते हैं, उससे दुगने कार्य को आठ दिनों में पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त आदमियों की आवश्यकता होगी? तो टोटल आदमियों की संख्या एक्स मान लेते हैं और कार का अनुपात है वाई अनुपात टू वाई। तो बात करें यहाँ पे छः आदमी सोलह दिन स्क्वायर मल्टी गुणे टू वाई, तो इक्वल टू क्या होगा एक्स गुणे वाई गुणे आठ, तो एक्स क्या आ जाएगा चौबीस आदमी, वाई तो तीन दे ही रखा है ना, तो अतिरिक्त आदमी की बात करें तो टोटल चौबीस माइनस छः कर लेते हैं, छः तो पहले से ही है, तो अठारह आदमियों की और ज़रूरत पड़ेगी। तो इस प्रकार से सी ऑप्शन यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, एक विद्यार्थी अपने घर से विद्यालय पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाने पर छः मिनट देरी से पहुँचता है। यदि वह छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो वह समय से चार मिनट पहले पहुँच जाता है, तो उसके घर से विद्यालय की दूरी ज्ञात कीजिए। छः गुणे पाँच बटे छः माइनस पाँच गुणे छः प्लस चार अपॉन साठ, तो क्या हो जाएगा तीस बटे एक गुणे दस बटे साठ बराबर पाँच किलोमीटर। तो सही जवाब होगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सौ और आज के प्रैक्टिस पेपर का अंतिम क्वेश्चन। एक तांबे के बने गोले का व्यास नौ सेंटीमीटर है, इसे दो सेंटीमीटर व्यास वाला तार बनाया गया तो इस तो इस तार की लंबाई कितनी होगी?
तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन 121.5 सेंटीमीटर। इसी के साथ ही Eduteria प्रकाशन द्वारा प्रकाशित प्रैक्टिस सेट नंबर तीन यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। Thank you for watching Examophobia YouTube channel.
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।